Hi everyone, welcome back to code step by step. My name is Anil. ये 15th part है हमारे Vue.js के प्रोजेक्ट का। इसके अंदर हम लोग हमारी रेस्टोरेंट की लिस्टिंग वाली API को इंटीग्रेट करने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो होम पेज के ऊपर अभी के लिए तो कुछ डाटा है नहीं। यहाँ पे पूरी की पूरी एक लिस्ट आएगी जहाँ पे रेस्टोरेंट का डाटा होगा। और ये सबसे पहले मैं API को टेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे देखो रेस्टोरेंट वाली API जो लास्ट वाली वीडियो में हमने बनाई थी, सर्वर हमारा यहाँ पे चल रहा है। इसके बारे में आपको बहुत बार बता चुका हूँ जेसन सर्वर के बारे में, तो मैं फिर से नहीं बताऊँगा। और जैसे आप लोग सेंड करोगे तो यहाँ पे हमारे पास 3 डाटा आ जाते हैं। लास्ट वाली वीडियो के अंदर हमने 3 ही एंटर करे थे। अभी के लिए 3 ही डाटा दिखेंगे, बट हम लोग ऐड रेस्टोरेंट का ऑप्शन भी बनाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास UI है ऐड रेस्टोरेंट वाली। यहाँ के अंदर हमारे और रेस्टोरेंट ऐड होंगे तो हमारी लिस्ट बाद में धीरे धीरे बढ़ती भी जाएगी जैसे जैसे हमारी वीडियोस पूरी होंगी। ठीक है, सो सबसे पहला पॉइंट क्या है कि एक्सियोस API को, एक्सियोस पैकेज को इंस्टॉल करना है हमारे प्रोजेक्ट के अंदर। सो टर्मिनल ओपन करेंगे और यहाँ पे हम सिंपली लिखेंगे npm install axios। ठीक है, और हमें API को इंटीग्रेट कहाँ पे करना है, इतने सारे कंपोनेंट है। ऑब्वियसली हम लोग होम पेज के ऊपर लिस्टिंग दिखा रहे हैं तो हम लोग हमारी API को इंटीग्रेट भी यहीं पे करेंगे। ठीक है, सो इसके अंदर बेसिकली दो पार्ट होंगे। पहले हमें API का डाटा फेच करना है और उसके बाद में उसको डिस्प्ले करना है टेबल के लिए। थोड़ा सा स्टाइल भी यूज करेंगे इस वीडियो के अंदर ताकि टेबल हमारी थोड़ी सी फ्लेक्सिबल भी रहे। सो पैकेज हमारा इंस्टॉल हो गया, टर्मिनल की जरूरत नहीं है, टर्मिनल को हम हटा सकते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, जो पैकेज है हमारा इसको इंपोर्ट करेंगे। इंपोर्ट एक्सियोस फ्रॉम एक्सियोस वाला पैकेज, इस तरीके से। और अब जो एक्सियोस वाला पैकेज है इसको हम लोग यूज करेंगे माउंट वाले फंक्शन के अंदर। माउंट वाले में ही क्यों, माउंट वाला जब हमारी एप्लीकेशन में ये कंपोनेंट माउंट होगा तभी चल जाएगा और तभी हमें हमारी लिस्टिंग भी दिखानी है। ठीक है, सो ये सिंपल तरीका होता है कि हमें कहाँ पे जो पेज लोड के ऊपर काम करना होता है हम लोग माउंट के अंदर ही करते हैं। सो यहाँ पे मैं लिखूंगा let result और यहाँ पे मैं लिखूंगा axios dot get। ये हमारा मेथड होता है API का जो रिजल्ट गेट करता है। और यहाँ पे इक्वल टू लिखना मैं भूल गया, इस तरीके से। और अभी हम यहाँ पे पास करना है हमारी API का URL, और इस तरीके से हमारी API का URL भी पास कर देंगे इसके अंदर, बस। और हमारा रिजल्ट कॉल हो जाएगा। API हमारी असिंक होती है, उसको हमें यूज़ करना पड़ेगा। तो हमारे फंक्शन के ऊपर ऑलरेडी मैंने असिंक बना रखा है, इसको असिंक बस इतना लिखना है आपको। और यहाँ पे अवेट लगा दो ताकि जो प्रॉमिस है वो अपने आप ही रिजोल्व हो जाए। अब चाहो तो इसको कंसोल कर सकते हो, console.warn। देखते हैं हमारे पास रिजल्ट में क्या आ रहा है। और जैसे हम लोग रिजल्ट हमारा कब प्रिंट होगा, जैसे हमारा पेज लोड हो जाएगा, कंसोल में ओपन करता हूँ और यहाँ पे देखिए 3 डाटा हमारे पास यहाँ पे आ चुके हैं। स्टेटस वगैरह आप चाहो तो चेक कर सकते हो। सो अब मैं क्या करता हूँ, एक यहाँ पे, अच्छा मैंने यहाँ पे एक ऑलरेडी रेस्टोरेंट नाम से एरे ले रखा है, इसके अंदर ही हम लोग यहाँ पे जो रिजल्ट है उसको स्टोर करवाएंगे। This dot Restaurant equal to result dot data, क्योंकि हमें पूरा रिजल्ट नहीं चाहिए, हमें डाटा चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो जो तीन डाटा है ना हमारे पास, यही वाले, इसको मैं ठीक कर दूंगा, don't worry. तो इसी को, यही हमें तीनों के तीनों चाहिए होते हैं, राइट। सो यहाँ पे ये कोमा एक्सपेक्ट कर रहा है तो मैं यहाँ पे कोमा भी लगा देता हूँ। सॉरी, मैंने यहाँ पे सेमीकोलन लगा दिया था। और अब हमारे पास रेस्टोरेंट प्रॉपर्टी के अंदर पूरा पूरा डाटा है। अब हमें यहाँ पे एक टेबल बनानी है। सो मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ टेबल टैग, इसको क्लोज भी करना पड़ेगा। TR लेंगे हम लोग एक, और TR के ऊपर हमारा लूप लगेगा। टेबल रो होती है ना ये, इसके ऊपर हमारा लूप लगेगा। यहाँ पे लिख देता हूँ T, sorry guys, TR, और इस TR को मैं बंद भी कर देता हूँ। यहाँ पे अपने आप बंद हो गया। अच्छा, अब यहाँ पे जब हमें लूप लगाना होता है ना, तो इसके अंदर सबसे पहले हम लोग क्या, कौन सा लूप यूज़ करते हैं, हम लोग यूज़ करते हैं V4 loop. सो यहाँ पे आपको सिंपली यूज़ करना है V4, और यहाँ पे आप लोग लोगे आइटम फ्रॉम होता है, आइटम इन होता है, आइटम इन रेस्टोरेंट जो हमने यहाँ पे लिया है। एक्चुअली इसका नाम रेस्टोरेंट नहीं रेस्टोरेंट्स होना चाहिए था I guess, because इसमें बहुत सारे रेस्टोरेंट का डेटा आएगा। हमें नेमिंग कन्वेंशन हमेशा सही रखनी चाहिए, ठीक है। तो मैं इसका नाम यहाँ पे रेस्टोरेंट कर देता हूँ और यहाँ पे रेस्टोरेंट्स लूँगा। एक आइटम आएगा उठ के रेस्टोरेंट में से। और आपको एक चीज़ भी ध्यान रखनी है, जब भी आप लोग V4 loop वगैरह यूज़ करते हो ना, तो यहाँ पे मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है because यहाँ पे इक्वल टू आना चाहिए, ठीक है। ऐसे यूज़ करते हो तो आपको यहाँ पे की भी यूज़ करनी होती है। सो अब आपको यहाँ पे यूज़ करनी है कोलन की, और की क्या रहेगी, की आइटम की कोई भी आईडी ले लो जो कि यूनिक हो। तो आईडी ही हमारे पास एक इसमें कॉलम होता है। कैसे चेक करोगे आईडी है कि नहीं है, जैसे लोड होगा ना, यहाँ पे देखो डाटा ओपन करेंगे, इसके अंदर हमारे पास आईडी है 1 2 3 4, ये यूनिक ही है, तो इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं, नो डाउट। तो ये हमारी आईडी यूनिक आ गई। अब इसके अंदर एक टीडी ले लो, टीडी जिसको हम बोलते हैं टेबल डायमेंशन, टीडी। और यहाँ पे आपको क्या प्रिंट करना है, सबसे पहले एक चीज़ प्रिंट करवा के दिखाता हूँ मैं आपको। और आपको यहाँ पे यूज़ करना है आइटम डॉट नेम, और हम आउटपुट चेक कर देंगे हमारे पास क्या आ रहा है। यहाँ पे हमें यहाँ पे मिल गया एरर, रीज़न बीइंग क्योंकि हमने यहाँ पे टीडी को बंद नहीं करा था। अब देखते हैं हमारे पास, ठीक है, ये आ गए हैं। सेम इसी तरीके से हम लोग कुछ और भी लेंगे, यहाँ पे 3-4 चीज़ें ले लेते हैं। सबसे पहले हमें आईडी दिखनी चाहिए तो मैं आईडी ले लेता हूँ, फिर नेम, फिर एड्रेस। मुझे ये कैसे पता कि एड्रेस वगैरह है, because last time मैंने एपीआई बनाई थी ना, तब मुझे ध्यान है। आप यहाँ पे भी देख सकते हो, आईडी है, नेम है, कॉन्टैक्ट है, एड्रेस है। और लास्ट वन मैं लूँगा यहाँ पे कॉन्टैक्ट।
और अब देखते हैं हमारी कुछ टेबल इस तरीके से दिख रही है अभी के लिए, बट बहुत अच्छी नहीं दिख रही है, बट थोड़ा सा इसको और इम्प्रूव करते हैं हम। सबसे पहले तो जो ये पूरी की पूरी TR है ना, इसको उठा के मैं लेके जाता हूँ एक बार बाहर। एक इसका अलग से मैं हेडर बनाता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ सब कुछ हटा के ID या फिर सीरियल नंबर लिख लो आपको अगर वो ठीक लगता है तो। और मुझे ज़्यादा काम के नहीं लग रहे, जिसमें ज़्यादा मेहनत लग रही है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नेम, और फिर होगा हमारा एड्रेस, और लास्ट में होगा हमारा कॉन्टैक्ट। और अगेन एरर यार, that's not the case, यहाँ पे एरर तो नहीं आनी चाहिए थी। अच्छा, मैं यहाँ पे TR भी लेना पड़ेगा, TR I think मैंने मिस कर दिया था क्या? जी हाँ, अब थोड़ा फिर भी ठीक लग रहा है, बट यहाँ पे कुछ बॉर्डर वगैरह नहीं है, तो हम क्या करते हैं एक टेबल में थोड़ा सा बॉर्डर भी दे देते हैं। बॉर्डर दे देता हूँ मैं यहाँ पे 1 पिक्सल दे दो या फिर हाफ पिक्सल दे दो, फेयर इनफ रहेगा। ये दिख रही है, बट थोड़ी सी टेबल छोटी लग रही है। इसको बड़ा करने के लिए हम क्या करते हैं, थोड़ी सी स्टाइल भी ऐड कर देते हैं यहाँ पे। यहाँ पे यूज़ करेंगे स्टाइल, और स्टाइल के अंदर मैं यहाँ पे लिखता हूँ TD के ऊपर अप्लाई करूँगा बेसिकली स्टाइल डायरेक्टली। TD पे लिखता हूँ विथ, अच्छा ये स्टाइल टैग बंद नहीं करा मैंने, विथ यहाँ पे लिख देता हूँ मैं 160 पिक्सल। हाइट लिखने की जरूरत नहीं I think, इतना काफ़ी रहेगा। हाइट वगैरह देखिए क्या करेंगे। और अब ये थोड़ी सी हमें टेबल थोड़ी ठीक लग रही है, थोड़ी हाइट देनी है तो और भी हाइट भी दे सकते हो। हाइट दे देता हूँ लेट से मैं 40 पिक्सल। थोड़ी अब थोड़ी ठीक ठाक टेबल लग रही है। तो इस तरीके से हमारी लिस्ट बन गई। आने वाली वीडियो के अंदर हम लोग ऐड रेस्टोरेंट करेंगे, तो इसके अंदर 4th, 5th, 6 और भी रेस्टोरेंट्स वगैरह ऐड होते रहेंगे, इसलिए मैंने कम रखे थे। अगर मैं इसमें पहले लंबी लिस्ट बना देता तो हमें देखने में कंफ्यूजन वगैरह होती, ठीक है। So that's all for this video. Confusion है, कुछ क्वेरी है तो मेरे से पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना।